तुम मरते रहो, हम गिनेंगे ही नहीं, और अगर गिनती ही ना हो तो मुआवजा किस बात का। शर्म करो सरकार। एक ऐसी पार्टी जो आंकड़ा जुटाने के चक्कर में किसी भी हद तक उतर जाती है, उस पार्टी के पास मजदूरों की मौत का कोई आंकड़ा नहीं। नमस्कार, जनहित इंडिया में आप सभी का स्वागत है। इसके साथ ही डिजिटल इंडिया में भी आप सभी का स्वागत है। सन 2020 जब भारत विश्वगुरु बनने ही वाला है, जैसे ही कोई चुनाव आएगा भारत फिर से विश्वगुरु बन जाएगा। ऐसा भारत जो चांद और मंगल की ज़मीन चूम लिया हो, ऐसा भारत जो दूर दराज के हजारों करोड़ों मील दूर स्थित तारों की दूरी को आंकड़ों में बता सकता हो, उस भारत के पास लॉकडाउन के दौरान मरे हुए मजदूरों का कोई आंकड़ा उपलब्ध नहीं है। जी हाँ, आते हैं पूरे मामले पर। आपको शायद याद होगा कि 22 मार्च सन 2020 की रात को अचानक हुए लॉकडाउन के बाद मजदूरों को बड़ी समस्या का सामना करना पड़ा। खासकर वो मजदूर जो अपने घरों से दूर अलग शहरों में रहकर काम धंधा करते थे। वो तब तक इंतज़ार किए जब तक उनके जेब में पैसे थे, जब तक उनका पेट भरा हुआ था। जब उनके पैसे ख़त्म हो गए तो उनके सामने मजबूरी थी, या तो वो भूखे रहें या तो अपने गांव की तरफ पलायन करें। आपको मालूम होगा कि उस वक्त यातायात का कोई भी साधन रोड से लेकर रेल से लेकर हवाई मार्ग तक सब कुछ बंद था। ऐसे में मजदूरों के पास सिर्फ एक ही चारा था, पैदल। जी हाँ, पैदल चलना ही उनके पास एक चारा बचा हुआ था। मजदूर पैदल चले भी, बखूबी चले, कुछ तो अपने मंजिल तक पहुंच गए, कुछ ऐसे भी थे जिन्होंने रास्ते में ही दम तोड़ दिया, जिनकी नसीब में गांव की मिट्टी नहीं थी। कुछ एक्सीडेंट में मारे गए, कुछ को भारतीय रेल लील गई, कुछ पटरियों पर सो रहे थे, गाड़ी चली गई, और कुछ भूख के मारे मर गए। इसके बाद कुछ आंकड़े ऐसे भी आए कि बाद में जो श्रमिक स्पेशल ट्रेन चलाई चलाई गई थी, उस ट्रेन में भी बहुत सारे मजदूर भूख के मारे या फिर तरह तरह की समस्याओं से दम तोड़ गए। और कुछ मामले तो ऐसे भी सुनने को मिले कि मजदूर अपने घर पहुंचने के बाद गुजर गए। कुछ मामले तो ऐसे भी सामने आए कि मजदूर घर पहुंचने के बाद कुछ दिन के बाद उन्होंने दम तोड़ दिया। हम और आप घर बैठ के ये अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि सैकड़ों किलोमीटर पैदल चलने के बाद इस शरीर का क्या हाल हुआ होगा। बहरहाल, आज सरकार ने संसद में जो जवाब दिया है वो किसी भी लोकतांत्रिक सरकार के लिए शर्म से डूब मरने वाली बात है। जी हाँ, शर्म से डूब मरने वाली बात है, खासकर उस पार्टी के लिए जो पार्टी 24 घंटे आंकड़ों का खेल करती हो, सरकार गिराना हो या सरकार बनाना। जो पार्टी दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी कही जाती है, जो आंकड़ों से खेलने में माहिर है, जो कहीं ना कहीं से आंकड़ों का जुगाड़ कर ही लेती है, ऐसी पार्टी के पास मजदूरों की मौत का आंकड़ा नहीं है। एक ऐसी पार्टी जो आंकड़ा जुटाने के चक्कर में किसी भी हद तक उतर जाती है, उस पार्टी के पास मजदूरों की मौत का कोई आंकड़ा नहीं। संसद में सरकार से जब सवाल किया गया कि घर लौटते वक्त कितने मजदूरों की मौत हुई, क्या इसका कोई राज्यवार आंकड़ा है, और जितने मजदूरों की मौत हुई क्या उनकी कोई आर्थिक मदद की गई, क्या उन्हें कोई मुआवजा दिया गया, इस पर सरकार का जो जवाब था वो हिंदुस्तान का नाम खराब करने वाला था। जी हां, सरकार ने जवाब दिया कि हमारे पास मजदूरों की मौत से जुड़ा हुआ कोई आंकड़ा नहीं है, और अगर आंकड़ा नहीं है तो मुआवजा देने की बात ही कहां आती है। गजब की बात है। तुम मरते रहो हम गिनेंगे ही नहीं, तुम मरते रहो हम गिनेंगे ही नहीं, और अगर गिनती ही ना हो तो मुआवजा किस बात का। शर्म करो सरकार। लगे हाथ आपको एक बात और बताते चलें कि इस वक्त पूरे देश में लाखों किसान सड़कों पर हैं। मैं जानता हूं कि आपको इस बात की जानकारी नहीं होगी। इस वक्त देश में लाखों किसान सड़कों पर हैं, वो लगातार दिल्ली कूच करने के प्रयास में हैं, मगर उनको दिल्ली से बाहर ही रोका जा रहा है। कहीं गाजियाबाद में, कहीं दिल्ली बॉर्डर पर किसी न किसी तरीके से उनकी गिरफ्तारी की जा रही है, उन पर लाठियां बरसाई जा रही हैं। ये अलग बात है कि आपको किसानों से, मजदूरों से कोई मतलब नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।